नमस्कार, मैं हूं निवेदिता। संयुक्त राष्ट्र में चीन के जरिए एक बार फिर kashmir का मुद्दा उठाने की कोशिश करने वाले pakistan के पीएम Imran khan पता नहीं भारत सरकार से इतनी बार मुंह की खाने के बाद भी कब अपनी करतूतों से बाज आएंगे और मान लेंगे कि अब kashmir pakistan के हाथ से पूरी तरह से निकल चुका है। अब इस पर pakistan का कोई भी जोर चलने वाला नहीं है, क्योंकि pakistan को साथ मिला है मात्र चीन का, जबकि भारत के साथ है पूरा विश्व। और सभी ने एक सुर में kashmir से अनुच्छेद तीन सौ सत्तर को हटाने के मोदी सरकार के फैसले को उसका अपना आंतरिक मुद्दा बताया है। लेकिन ये Imran khan है जिनकी चमड़ी इतनी मोटी है कि वो कहां मानने वाले हैं। दरअसल उनकी परेशानी ये है कि उन्हें सिर्फ kashmir दिखाई देता है, PoK के नागरिकों की परेशानी नहीं दिखाई देती। चीन के उइगर मुस्लिमों के साथ हो रहे गलत बर्ताव पर भी Imran khan अपना मुंह नहीं खोलते और PoK में तो मानवाधिकार उल्लंघन की बात को सरासर नकारते हैं और इसके लिए भारत को चुनौती भी देते दिखाई दिए। दरअसल pakistan के पीएम Imran khan ने जर्मन ब्रॉडकास्टर डॉयचे वेले को एक interview दिया, जिसमें उनसे कई मुद्दों को लेकर सवाल जवाब किए गए, जिनमें से एक मुद्दा PoK में मानवाधिकार उल्लंघन का भी था। इस पर Imran khan कहते हैं कि PoK में मानवाधिकार उल्लंघन है कि नहीं वो पता करना काफी आसान है। जैसे कि हम दुनिया भर के लोगों को pakistan के तरफ वाले kashmir यानी कि PoK में आमंत्रित करते हैं और फिर वो भारत के हिस्से वाले kashmir में जाएं, फिर वो खुद ही फैसला करें। Imran khan के मुताबिक PoK में पारदर्शी और उचित तरीके से चुनाव होते हैं और लोग खुद अपनी सरकार चुनते हैं। फिर किसी भी प्रशासन की तरह PoK में भी समस्याएं होने की बात को नकारते नहीं हैं। कहते हैं कि PoK में भी लोगों की अपनी समस्याएं हैं, लेकिन दुनिया भर के पर्यवेक्षकों को बुलाया जाए। इसके बाद वो इस बात से आश्वस्त नजर आए कि pakistan में तो पर्यवेक्षक वहां के हालात देखकर चले जाएंगे, लेकिन भारत की मोदी सरकार उन्हें भारत के हिस्से वाले kashmir में आने की इजाजत नहीं देगी। इसके अलावा उनसे सवाल किया गया कि आप कश्मीरी लोगों के लिए आजादी की वकालत करते हैं, लेकिन क्या आपको नहीं लगता कि दुनिया तब आपकी मांगों पर ज्यादा ध्यान देगी जब आप pakistan के कब्जे वाले kashmir में विरोध प्रदर्शन को अनुमति देंगे? इस पर Imran khan ने कहा कि kashmir के लोगों को फैसला करने दीजिए, pakistan जनमत संग्रह के लिए तैयार है, उन्हें खुद फैसला करने दीजिए कि वो pakistan के साथ रहना चाहते हैं या नहीं। तो इससे क्या मतलब निकाला जाए? क्या अगर भारत विदेशी पर्यवेक्षकों को भारत में बुलाने के लिए तैयार हो जाए और फिर pakistan के कब्जे वाले kashmir में रह रहे लोगों ने जनमत संग्रह के जरिए आजाद होने की बात कह दी, तो क्या pakistan अपने कब्जे वाले kashmir को यूं ही आजाद कर देगा? अगर विदेशी पर्यवेक्षकों ने भारत के हिस्से वाले kashmir की हालत pakistan के कब्जे वाले kashmir से बेहतर बताई, तो क्या बिना जंग के, बिना लड़ाई के pakistan खुशी खुशी भारत को PoK सौंप देगा? pakistan के पीएम Imran khan कहीं अपनी इस बात को कहकर पछताने न लग जाएं। फिर उनसे जब चीन के उइगर मुस्लिमों की हालत को लेकर सवाल किया गया, पूछा गया कि आप kashmir को लेकर इस तरह से अपनी प्रतिक्रिया देते हैं, लेकिन चीन के उइगर मुसलमानों पर हो रही ज्यादती पर आप ठंडे पड़ जाते हैं, तो यहां पर भी इस सवाल पर भी Imran khan ठंडे पड़ गए। कहते हैं, पहले तो चीन में उइगर मुस्लिमों के साथ जो कुछ हो रहा है उसकी kashmir के पैमाने से तुलना ही नहीं की जा सकती। दूसरी बात, चीन हमारा अच्छा दोस्त रहा है। सरकार जब आर्थिक संकट का सामना कर रही थी तो चीन ने मुश्किल वक्त में हमारी मदद की, इसलिए हम चीन के बारे में निजी तौर पर बातचीत करते हैं, सार्वजनिक तौर पर नहीं, क्योंकि ये तो संवेदनशील मुद्दे हैं। तो इन दोनों मुद्दों पर ही pakistan के जवाब से आपको क्या समझ में आया? क्या आपको pakistan के पीएम के खाने वाले दांत और दिखाने वाले दांत अलग नजर नहीं आए? दो सवालों के जवाब में आपको pakistan के पीएम Imran khan की दोहरी नीति दिखाई दी या नहीं? दोहरी नीति को तो छोड़ दें, अगर Imran khan ने अपना ये interview देख लिया और PoK में रहने वाले लोगों की आजादी के बारे में बोले गए अपने शब्दों को सुन लिया, तो कहीं वो अपने इस interview पर पछतावा न कर बैठे। हम तो कहेंगे कि Imran khan को अपना ये interview एक बार जरूर देखना चाहिए और भारत को pakistan के कब्जे वाले kashmir को सौंपने की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए।